सायाहू पर हमले और शोपियान में सर्पेंट के कतल के खलाफ आई शाम कुलगाम में केंडल लाइट मारिज का निकाज अमल में लाया गया जिसमें टेडर्स फेडरेशन, फ्रूट ग्रोवर्स असेशेशन, बार असेशेशन, सिवल माकमे माल और मकामी अवका कमीटी के आराकी ने बर्चर का हिसा लिया बेगुनाहों के कतल की मजबत करते हुए लोगों ने कहां इनसानियत का कतल सारी कौम का कतल है मजब इस रिपोर्ट में पर इसमें बेगुशन का कतल जो है इसमान की तरफ जाता है और इसमें हर किसी को फिर सजा मिलती है इसलिए हम यही कहते हैं कि यहां का ड्रेड जो है यहां का बार असेशेशन तिन है यहां की आवकाव कमीटी है, फ्रोट अस्यूसेशन है, आम लोग है, हम इसकी मज़मत करते हैं कि यह वाज़े हैं कि राथ यह चुपिया नसमा से ब्रूटल किलिंग गई हम ते बंकान इंसान बेगुना मारूं, यह आल्ला के साथ पास भी उनको जवाब देना होगा कि यह गुनाओं का मारूना बिलकुल गलत है, हम इसकी मज़मत करते हैं एक आम शहरी होने के नाते में यही कहूंगा, कि जुमौ कश्मीर में खासकर कश्मीर के अवाम ने हमेशा अमन चाहा है और आम लोग भी चाहते हैं कि जुमौ कश्मीर में खासकर हमारे जिल्य में और बाकी जिल्यों में भी अमन हो, शांती हो और लोग तरकी करें जो रिसेंटली किलिंग्स हुई हैं और जो हो रहे हैं किलिंग्स उनके खिलाफ पुलगाम की जिशुवर लोग, जिशुवर अवाम जो यहां पे जमा हुए हैं, मजब मत करते हैं और हम उन जो उनमें मारे गए उनके गरवालों, उनके लवेकिन के साथ हमारी जाती हमदर्दी है और हम बाकी लोगों से भी गुजारिश करते हैं कि ऐसे वाकात नहों और जो भी मरता है, इनसान मरता है चाया कोई भी हो, चाया वो हिंदू हो, मुसलिम हो, सिख ओ, इसाई हो, किनके हम सब आपस में बाई-बाई है और इस इनके बारे में हम आज जमा हुए और हम मजब मत करते हैं यही हमारा आज का यहां मिलना और यहां पे प्रोटेस्ट करना कि हम administration से जुमू कश्मीर सरकार से LG साहब से भी गुजारिश करते हैं कि इसमें अच्छी तरीक से छानबीन हो जाए और जो भी culprit सो उनको under the law बुक किया जाए यहाँ पे सारे जो trades आए हैं उनमें bar association भी हम represent कर रहे हैं as a advocate कैसर मकीन हुम है जो भी killing हुई है वो होती रही है कश्मीर से काफी देर तक वो तो हम कश्मीरी हम हर किसी टाइम उसकी मजबत करते हैं आज भी उसकी मजबत करते हैं जो केंडल मार्ज हमने आज जो किया है यह और पोर में जो वाका हुआ है कई एख नाते पर वार किया गया हम इसकी डरी goodbye करते हैं कि आइसे वाकात नहीं होना चाहिए और जो अनत्राइंग में वाका हुआ है बाहर रियास्त के लोगों के साथ То भी नहीं होने चाहिए टोरिष्टों के साथ हम इसकी निंदा करते हैं और गार्णर इंतिजा में से अपील करते है कि ऐसी वाका नहीं होना चाहिए